हेलो फ्रेंड्स माइनेम इस अतिश कुमार एंड यू और वाचें टैफ एक्षन यूटूब चेनल दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि केसे आप अपने किसी भी एंडूड फोन के अंदर टोर ब्राउजर को इंस्टोल कर सकते हैं और इसे देख सकते हैं उस वीडियो के अंदर मैंने आपको पीसी के अंदर टोर ब्राउजर को इंस्टोल करके बताया था तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एंडूड फोन के अंदर इस्टोल करके बताता हूं कि टोर ब्राउजर को आप कैसे यूज कर सकते हैं पहले क्या था क तोर प्राउजर सिर्फ और सिर्फ कंप्रिटर के लिए अवेलेबल था लेकिन यह अब अफीचियली एंडर्ड फोन के लिए भी अवेलेबल हो चुका है तो आएए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है यहांसे प्ले स्टोर ओपन कर लेना ठीक है और यहां पे आपको सर्च करना है टोर ठीक है तुझे से टोर सर्च करोगी सबसे पहला जो रिजल्ट आपके सामने निकल के आता है उसको इस्टोर कर लेना है औरवट proxy with Vorn तो यह install हो जाता है इसको install होनी देते हैं ये depends करता आपके internet speed के उपदा ओपर ठैक है तो यह install हो चुका है simply आपको यहां से इसको open कर लेने है यह कुछ instruction आपके सामेने आएंगे तो इनको आपको skip करते हैं यहां से और अब आपको यहाँ पर क्या करना है Choose Apps पर क्लिक करना है तो अब जिदनी भी Apps आपकी मुबाइल के इंदर इंस्टोल है उन सब की लिष्ट आपके सामने आ जाएगी और जिन एप को आप Tornator के साथ में Connect करना जाते हैं उनको यहाँ से Select कर लेजिए ओके प्रेस करना है और Done पर क्लिक कर देना है यह ओर्बोट स्टार्टिंग दिखा रहा है यहाँ पर आप देश सकते हैं और यह स्टार्ट हो जाएगा थोड़ी देर में ओके Connected to the Network आप देश सकते हैं यहाँ पर Download Speed और Upload Speed अब आपको यहाँ पर VPN Mode को भी नहीं जान पाएगा कि आप क्या Internet पे सर्फ कर रहे हैं क्या Internet पे देख रहे हैं तो अगर आप अपने मुबाइल के अंदर Deep Web या फिट डार्क वेब को भी सर्फ करना चाते हैं तो इसके लिए भी इन्होंने एक Official Browser बनाया है अब बेसिकली क्या है कि हमारे जो Normal Browser है Chrome Browser या फिर UC Browser ये इतने सक्सम नहीं है कि आपको डार्क वेब सर्फ करा सकें तो इसके लिए आपको एक Orphox नाम से एक Browser आता है जो आप यापे आइकन देख सकते हैं इस पर टैप करने और Restore Orphox पर क्लिक कर देना अभी जो Orphox Browser है इसको भी आप यूज कर सकते हैं अगर चाहे तो अगर आप Deep Wave, Dark Wave सर्फ करना चाहते हैं तो आप इस Browser का यूज कर सकते हैं बाकी कोई जूरत नहीं है इसकी आपकी Identity तो वेसे भी Hide हो चुके है तो मैं इसको Install तो नहीं करने वाला हूँ ठीक है ओके तो अब हमारा जो मुबाइल है वो Tor Netro के साथ में Connect हो चुका है अब आप Anonymous हो चुके हैं आपका IP किसी को पता नहीं चलेगा अब यह क्या है कि यह Background के अंदर हमेसा Run होता रहता है देख सकते हैं आप यहां से यहां से Background के अंदर हमेसा Own रहता है तो अगर आप इसको यहां से Exit करना जाते हैं इसको Stop करना जाते हैं तो Simply दुबारा से आपको औरबोट ओपन करना है यहां पे 3.0 पे क्लिक करके Exit पे क्लिक कर देना है तो इससे क्या होगा कि यह जो नेटर्क है टोर नेटर्क उससे आप डिस्कनेट हो जाएंगे और अपने नोर्मल नेटर्क से कनेक्ट हो जाएंगे तो यह एक चोटा सा टुटोर्ल था तो इस वीडियो के अंदर आपको मैंने बताया कि आप टोर ब्राजर को कैसे अपने मोबाइल के अंदर इस्टोल कर सकते हैं अगर आप कोई प्रोब्लम आ रही है या फिर क्यों क्यों से नहीं से रिलेटेट तो आपने चेक कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं मैं जल्दी उनका रिप्लाइ कर दूँगा उमिद करता है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए वीडियो को सेर करना मत भूलिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए पास में तो बैल आइकन इसको भी जरूर दबा दिजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो की नौटिफिकेशन मिल सके तो मैं मिलता हूँ से नेक्ट टूडियो के अंदर तब तक के लिए गुड़ बाई हाँ हाँáfic आपको आ